नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel akhomes design में। दोस्तों, जैसे कि आप लोग स्क्रीन पे plan देख पा रहे होंगे, ये हमारे क्लाइंट हैं मिस्टर शुभदीप जी, जो बेसिकली बंगाल से बिलोंग करते हैं। उन्हीं के लिए हमने plan design किया दोस्तों। उनका हमने यहाँ सामने नाम भी लिखा हुआ है दोस्तों। तो अगर आपको भी कोई मकान ऐसे बनवाना है दोस्तों तो आप हमको कमेंट करें, Whatsapp करें, email करें, सारा को डिटेल हम नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए दोस्तों। तो और आइए अब इस छोटे से plan को हम डिस्कस कर लेते हैं। इसका सब कुछ हम डिस्कस करेंगे, two D plan, three D plan with dimension. और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है दोस्तों तो वीडियो हमारा लाइक जरूर कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें दोस्तों। आइए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। जैसे कि plan है, ये एक्चुअली इनके पास प्लॉट ऑलरेडी काफ़ी बड़ा था। इनका जो कंस्ट्रक्शन हुआ है उनतीस फीट इसका, ट्वेंटी नाइन फीट इसका विड्थ है और बीस फीट इसका चौड़ान है। उनतीस बाई बीस में plan बना है दोस्तों, इसको आप देख सकते हैं। और ये चारों तरफ से इनके पास स्पेस काफ़ी थी, इसलिए हमने थोड़ा बाउंड्री वॉल बना दिया है, इसको ग्रीन एरिया बनाया, बीच में इनका स्पेस हो गया। और सामने एलिवेशन की बात करें दोस्तों तो आप देख सकते हैं ये हमने ग्राउंड फ्लोर पर यहाँ पे एक विंडो दिया है, इसको विंडो को इस तरीके से सपोर्ट किया है, दो पिलर के साथ में सपोर्ट किया है और यहाँ पे स्लोपी रूप में कुछ design किया, आप देख सकते हैं। ये आप अपनी चॉइस से इसको बनवा सकते हैं। और जो प्लिंथ लेवल है हमने एक फीट ऊपर रखा है ग्राउंड फ्लो, फ्लोर से। आप अपनी चॉइस से एक फीट या दो फीट रख सकते हैं, ये आपकी चॉइस है। हमने यहाँ पे एक ही फीट रखा है, यहाँ पे एक स्टेप रखा है अंदर एंट्रेंस के लिए। ऊपर की बात करें दोस्तों तो ये आपकी विंडो बहुत खूबसूरत, इससे विंडो का लुक आ रहा है। ये विंडो आप देख सकते हैं, यहाँ पर हमने विंडो को ओपनिंग रखी है design, ये छः इंच बाहर करके रखा है, इसको वुडन टेक्सचर में रखा है भी सेम टू सेम छः इंच बाहर रखा है। यहाँ ऊपर की बात करें दोस्तों तो ये आपका आर्च से ओपनिंग रखा है, बालकनी में आ जाएंगे आर्च में की कटिंग में। और ये हमने स्टील की रेलिंग यूज किया है, यहाँ पे स्टील की रेलिंग ऊपर सेम टू सेम ये इसमें भी यूज किया है। तो ये हमारा पैटर्न इस तरीके से। और चारों साइड से आप देख सकते हैं, इस साइड की जो विंडो है इसकी ओपनिंग पे हमने एक फीट का छज्जा निकाला हुआ, इसको छज्जा बोल सकते हैं आप, पे विंडो की ये ओपनिंग सनसेट बोल सकते हैं। तो इस तरीके से एक फीट का हमने निकाला है, इससे थोड़ा लुक भी अच्छा आ रहा है और सारी विंडो का कवर भी हो जा रहा है उसका लुक के हिसाब से। तो और ये नीचे की बात करें दोस्तों तो आप देख सकते हैं एक एक फीट चारों तरफ स्पेस ग्रीन एरिया हमने नहीं बनाया है, इसको दूसरे हिसाब से बनाया है दोस्तों। और पीछे ये ओपन है। एक्चुअली हमारे क्लाइंट को क्या है कि इसे सामने का ही design चाहिए था, पीछे का भी ओपन रखना है इनको, बाद में अपने हिसाब से बाद में कंस्ट्रक्शन कराएंगे। तो इस तरीके से plan बनाया दोस्तों। तो आइए बिना किसी तरीके इसका ग्राउंड फ्लोर वगैरह डिस्कस कर लेते हैं। तो ये हमारा ग्राउंड फ्लोर दोस्तों, यहाँ से आपका मेन गेट हो गया, ये आपका यहाँ से इंटर हो जाएंगे। इसी से ये आपका छोटा सा हॉल है, ये वाला एरिया आपका स्पेसियस है, बहुत छोटा नहीं है, स्पेसियस है, ठीक ठाक स्पेस आपको मिल जाएगा। और यहाँ पे हमने सीढ़ी दी, स्टेयर दी है, यहाँ से स्टेयर से आप फर्स्ट फ्लोर पे इस तरीके से चला जाएंगे, चले जाएंगे। और इसी सीढ़ी के नीचे, स्टेयर के नीचे हमने यहाँ पे दरवाज़ा नहीं लगाया क्योंकि इससे थोड़ा सा वो प्रेजेंटेशन में दिक्कत होती, इसलिए दरवाज़ा यहाँ पर आपका लग जाएगा, इस तरीके से वॉल हो जाएगा। और ये आपका पूरा टॉयलेट बाथरूम इस तरीके से स्पेसियस रहेगा, स्पेस की कमी नहीं रहेगी। इसके पीछे हमने वेंटिलेशन की विंडो यहाँ पे लगाया है दोस्तों। तो इस तरीके से इसको बनाया है और ये सीढ़ी हो गया। उसी से लगा हुआ एक हमने बेडरूम दिया है, इसकी वॉल पे हमने थ्री डी वॉल पर और ग्रेनाइट टाइल्स वगैरह यूज किया है। और इसमें दो साइड से हमने वेंटिलेशन के लिए विंडो लगाया है दोनों साइड से। और इसी के सामने ये हमारा किचन हो गया, ये आप देख सकते हैं छः फीट का हाइट पर हमने टाइल्स लगाया है और ये हमारा किचन हो गया दोस्तों।
और इसी के बगल एक और छोटा सा बेडरूम है, इसका साइज वगैरह भी हम आपको टू डी plan में बताएंगे। तो इस तरीके से ये बना है दोस्तों। और इस साइड से आप बाहर आ सकते हैं, यहाँ से हमने एक दूसरा बेडरूम दरवाज़ा दिया है, यहाँ से आप अपने तरीके से इसको यूज कर सकते हैं, या इसको आप चाहे पूरा फ्लोर बनवा के आप तरीके से अपने बनवा सकते हैं दोस्तों। आइए अब डिस्कस करते हैं इसका फर्स्ट फ्लोर। तो ये है हमारा फर्स्ट फ्लोर दोस्तों। यहाँ से फर्स्ट फ्लोर पे आप आ जाएंगे। यहाँ पे अगर आप जीना स्टेयर कंटिन्यू करना चाहते हैं तो यहाँ से आप स्टेयर कंटिन्यू कर दीजिएगा, और नहीं तो आप यहाँ पीछे साइड से एक आप स्टेयर जो स्टील की जो स्टेयर आती है यहाँ पे आप लगा सकते हैं पीछे साइड से। और इसके एक कॉर्नर पे जो बेडरूम है इसकी वॉल पे भी थ्री डी वॉलपेपर वगैरह लगाया है दोस्तों, आप देख सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत design इससे आता है दोस्तों। और अभी डिस्कस करते हैं इसका लास्ट फ्लोर। तो ये टेरिस है। टेरिस पे जैसे कि हमने बताया दोस्तों, यहाँ पे आप अगर स्टील का यूज़ करते हैं, स्टील का स्टेयर यहाँ पे लगा सकते हैं, इससे आपका बेहतर यूटिलाइज हो जाएगा। अगर आपको फ्यूचर में ऊपर एक्सटेंशन नहीं करना है तो ये आप अपनी चॉइस से बना सकते हैं। अगर आपको कंटिन्यू करना है तो कंटिन्यू कर सकते हैं। और ये हमारा बाउंड्री वाल की design है, आप देख सकते हैं। तो आइए अब डिस्कस करते हैं इसका two D plan. Two D plan का आप एक स्क्रीनशॉट ले लें दोस्तों, तो ताकि आपको बेहतर से समझ में आए सारी चीज़ें। ठीक है, अब आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये आपका मेन गेट हो गया। मेन गेट हमने चार चार फीट का रखा है। जो रेड एरिया है आपके कॉलम पोजीशन है। ये स्टेयर है, स्टेयर को इस तरीके से को फॉलो करते हुए आप जा सकते हैं। ये वरांदा का जो साइज है पंद्रह फीट दस इंच इंटू सात फीट दो इंच, विड्थ इंटू लेंथ है। विड्थ आपके पंद्रह फीट दस इंच है, लेंथ आपके सात फीट दो इंच। ये यहाँ पे इमरजेंसी डोर एक हमने रखा है, यहाँ से आप साइड से निकल जा सकते हैं। इसी के आगे हमने जो बेडरूम वन दिया है बारह बाई दस फीट दस इंच का है ये इसका साइज, और इस बेडरूम का साइज है दस फीट इंटू ग्यारह फीट का। और ये किचन का जो साइज है छः फीट नौ इंच इंटू छः फीट का है। और यहाँ पर और आइए डिस्कस करते हैं इसका फर्स्ट फ्लोर। फर्स्ट फ्लोर का भी साइज सेम टू सेम है। यहाँ पे क्या है, ढाई फीट का हमने बालकनी जो आप देखे हैं, बालकनी ढाई फीट का निकाले हैं दोस्तों। एक दो साइड से हमने ओपनिंग रखा है आर्च शेप में, जो जैसा कि आपने वीडियो में देखा है दोस्तों। और ये स्टेयर अगर आपको कंटिन्यू करना है तो कर लीजिएगा, अगर आपको नहीं करना तो यहाँ पीछे आप स्टील की स्टेयर यूज कर सकते हैं। ये बेडरूम एक लास्ट में दिया है दस फीट इंटू ग्यारह फीट का है। तो इस तरीके से बना है दोस्तों। इसका साइज आप देख सकते हैं उनतीस फीट इधर से, बीस फीट इधर से है, और ये ढाई फीट का आप एक्स्ट्रा इसमें ऐड हो जाएगा। तो ये है, इसमें कुछ हमने डिटेल दी है दोस्तों, इसको भी आप थोड़ा सा जान लें। ये हमारा डिटेल जो है आउटर वाल जो हमने नौ इंच का रखा है, इनर वाल चार इंच की है आपके। डी वन मतलब डोर टाइप वन, इसका जो साइज है तीन फीट इंटू छः फीट। डी टू मतलब डोर टाइप टू, इसका जो साइज है दो फीट छः इंच इंटू छः फीट। डब्लू का मतलब विंडो हो गया चार फीट इंटू चार फीट। We का मतलब वेंटिलेशन वाला विंडो हो गया दो फीट इंटू दो फीट का। स्टेयर का जो विड्थ है तीन फीट है। स्टेयर का जो राइजर है सात इंच है। स्टेयर का जो थ्रेड है जिस पर पैर उसको थ्रेड बोलते हैं दस इंच है। नंबर ऑफ स्टेप आपके अठारह है। ये हमने आपको कॉन्टैक्ट नंबर दिया दोस्तों, बाकी डिस्क्रिप्शन में हमने अपना डिटेल दिया है दोस्तों, आप वहाँ से जाकर हमको चेकआउट कर सकते हैं। तो ये है मेरा plan दोस्तों। I hope ये वीडियो आपको बहुत पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दे दोस्तों। Thank you दोस्तों।